Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. तो आज है 9 नवंबर और आज के इस सेशन में 9 नवंबर से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है, तो एक बार क्लास को आप सभी शेयर कर देंगे। क्लास स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर देना है आपको कमेंट्स बॉक्स में। इसरो किस देश के सहयोग से मून के शैडो साइट पर खोज करेगा? रसिया, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका या फ्रांस? इस सवाल का आंसर आपको मिलेगा वीडियो के लास्ट में। तो चलिए डिस्कस करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। मथुरा वृंदावन को कब तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन पर्यटन स्थल बनाने का लक्ष्य रखा गया है? तो फ्रेंड, मथुरा वृंदावन कहाँ पर आता है? तो ये उत्तर प्रदेश में आता है और उत्तर प्रदेश सरकार ने मथुरा वृंदावन को शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन का जो लक्ष्य है ना वो 2041 तक रखा है। याद रखेंगे कब तक? 2041 तक, जिसकी घोषणा हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा की गई है। आगे डिस्कस कर लेते हैं फ्रेंड्स, यह भारत में किसी पर्यटन स्थल के लिए निर्धारित इस तरह का पहला कार्बन न्यूट्रल मास्टर प्लान होगा। अब आप कमेंट्स करके बताइए कि देश की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत कौन सी बन गई है। कमेंट्स में आंसर देंगे आप सभी। डिस्कस करेंगे कुछ प्रमुख लक्ष्य हैं, जैसे कि 2050 तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन लक्ष्य निर्धारित करने वाला पहला दक्षिण एशियाई शहर कौन सा बना है? तो मुंबई के द्वारा ये घोषणा की गई थी। भारत कब तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन के अपने लक्ष्य को हासिल कर लेगा? तो फ्रेंड्स, भारत 2070 तक इस लक्ष्य को हासिल कर लेगा। केंद्र सरकार ने किस वर्ष तक कृषि क्षेत्र में डीजल को अक्षय ऊर्जा में बदलने का लक्ष्य रखा है? 2024 तक। अब आपको बताना है कि टीबी हारेगा और देश जीतेगा, ये लक्ष्य भारत सरकार द्वारा कब तक के लिए रखा गया है? कमेंट्स करेंगे आप सभी। आगे डिस्कस कर लेते हैं भारत के प्रमुख पर्यटन स्थल। विख्यात पर्यटन स्थल जिसमें गुलमर्ग एवं सोनमर्ग भारत के किस क्षेत्र में स्थित है? तो फ्रेंड्स, ये दोनों ही आते हैं आपके श्रीनगर जम्मू कश्मीर में। एतामुद्दौला का मकबरा कहाँ पर है? तो ये आगरा में आपको देखने को मिलेगा। और इस मकबरे से आपको याद रखना है कि जो पित्रादुरा शैली है ना, उसका प्रयोग इस मक, मकबरे में किया गया है। इस मकबरे को बनवाया किसने था? नूरजहां ने अपने पिता की स्मृति में। बाकी गुफाएं किस राज्य में हैं? तो बाकी जो गुफाएं ना, ये मध्य प्रदेश राज्य में है। अगर अजंता की गुफाएं पूछे तो याद रखेंगे महाराष्ट्र राज्य में है। डायमंड हार्बर और साल्ट लेक सिटी ये कहाँ पर है फ्रेंड्स? तो ये कोलकाता पश्चिम बंगाल में है।
कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा निर्मित कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद कहाँ पर है? तो ये नई दिल्ली में है। रामप्पा या रुद्रेश्वर मंदिर ये किस राज्य में है? तो ये तेलंगाना राज्य में है। और फ्रेंड्स याद रखेंगे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में ये शामिल है। महाकालेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले में आता है। काशी विश्वनाथ मंदिर कहाँ पर है? तो ये उत्तर प्रदेश वाराणसी में है। तो ये कुछ प्रमुख भारत के पर्यटन स्थल थे जिनके बारे में आप सभी को याद रखना है। डिस्कस कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो मैप में आप सभी उत्तर प्रदेश की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? तो उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। लखनऊ किस नदी के किनारे है? गोमती नदी के किनारे है। अब उत्तर प्रदेश से करंट अफेयर आपको क्या-क्या याद रखना है? तो जो नाइट सफारी पार्क है देश का पहला, वो उत्तर प्रदेश यानी कि लखनऊ में बनाया जाएगा। एजुकेशन टाउनशिप कहाँ पर बनेगी देश में पहली बार? तो उत्तर प्रदेश में बनेगी। पांच अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे वाला राज्य भी उत्तर प्रदेश है। तेरह एक्सप्रेसवे वाला राज्य भी उत्तर प्रदेश है, ठीक है। साथ ही में याद रखेंगे कि जो भारत का तिरपनवां टाइगर रिजर्व है ये कहाँ पर बनाया गया है? उत्तर प्रदेश में। और इसका नाम क्या है फ्रेंड्स? तो रानीपुर टाइगर रिजर्व है, जो कि उत्तर प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व है, ठीक है। आगे डिस्कस कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं, राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल हैं। भारत का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश है फ्रेंड्स, ठीक है। निर्वाचन सीटों की अगर बात करें तो लोकसभा सीटें अस्सी हैं, राज्यसभा सीटें इकतीस हैं और विधानसभा सीटों की संख्या यहाँ पर चार सौ तीन है। कमेंट्स करके बताइए कि हिमाचल प्रदेश में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस क्लास की पीडीएफ आप सभी को मिलेगी टेलीग्राम चैनल पर। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अक्टूबर दो हज़ार बाईस का जो करंट अफेयर है, मंथली करंट अफेयर, जिसमें आपके लिए टॉप हंड्रेड क्वेश्चन के बारे में डिस्कस किया गया है, उस वीडियो को भी आप सभी देख सकते हैं, क्योंकि आगामी परीक्षा में आपको इस वीडियो से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। साथ ही में आप यहाँ पर एक प्रमुख वीडियो है ज्योग्राफी का, जिसमें हंड्रेड क्वेश्चन ज्योग्राफी के मास्टर वीडियो है, इसे भी आप सभी देख सकते हैं, जिसमें टॉप क्वेश्चंस को कवर किया गया है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
निम्न में से किसके नए आंकड़ों के मुताबिक 2050 तक विश्व धरोहर स्थलों में से एक तिहाई ग्लेशियर गायब हो जाएंगे? तो फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये आंकड़ा जो जारी किया गया है ना, ये यूनेस्को के द्वारा जारी किया गया है। किसके द्वारा? यूनेस्को। यूनेस्को ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि 2050 तक विश्व धरोहर स्थलों में से एक तिहाई ग्लेशियर गायब हो जाएंगे। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस रिपोर्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स इस रिपोर्ट में और क्या कहा गया है, यदि पूर्व औद्योगिक अवधि की तुलना में वैश्विक तापमान में वृद्धि 1.5 डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं होती है तो अन्य दो तिहाई ग्लेशियरों को बचाना अभी भी संभव है, ये यूनेस्को के आंकड़ों में कहा गया है। फ्रेंड्स साथ ही मैं आपको बता दें कि कार्बन उत्सर्जन को कम करने के अलावा यूनेस्को ने ग्लेशियर की निगरानी और संरक्षण के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय कोष बनाने की भी वकालत की है। ठीक है, तो ये यूनेस्को द्वारा जारी किया गया आंकड़ा है। डिस्कस करेंगे कुछ लुप्त प्राय ग्लेशियर जहां से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे कि किलिमंजारो नेशनल पार्क और माउंट केन्या, ये दोनों कहाँ पर हैं? अफ्रीका में। ठीक है, पश्चिमी टीएन शान जो कि कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान में ग्लेशियर हैं जो 2000 से 27% तक कम हो गए हैं। डोलोमाइट्स ग्लेशियर कहाँ पर है फ्रेंड्स? तो ये इटली में है। येलो स्टोन नेशनल पार्क जो कि उत्तरी अमेरिका में है। डिस्कस करेंगे यूनेस्को के बारे में। तो यूनेस्को की फुल फॉर्म आप सभी याद रखेंगे, the United Nation Educational Scientific and Cultural Organization. UNESCO का जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस फ्रांस में है। यूनेस्को के वर्तमान में सदस्य देशों की संख्या एक सौ तिरानवे है। यूनेस्को के जो वर्तमान में प्रमुख है वो ऑड्रे अजोले है। अब आप लोगों को कमेंट्स करके बताना है कि संयुक्त राष्ट्र में वर्तमान सदस्य देशों की संख्या कितनी है। कमेंट्स में आंसर देंगे आप सभी। अगला सवाल है कि निम्न में से किसे विधि आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स विधि आयोग का गठन कर दिया गया है। तो विधि आयोग के जो नए अध्यक्ष बने हैं ना, वो न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी को बनाया गया है, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। अन्य ऑप्शंस के बारे में भी याद रखेंगे, जैसे कि न्यायाधीश चंद्रचूड़, तो ये नालसा के कार्यकारी अध्यक्ष बनाए गए हैं और भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश होंगे, है ना। आर वेंकटरमणि, तो ये भारत के कौन बने हैं? अटॉर्नी जनरल बनाए गए हैं। प्रदीप कुमार मोहंती, इन्हें अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है, किसका? लोकपाल अध्यक्ष का। ठीक है, आगे डिस्कस कर लेते हैं विधि आयोग के बारे में, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना पूरी पूरी है। ठीक है, तो अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं, नाम याद रखेंगे, इनका नाम क्या है?
ऋतुराज अवस्थी है। इसके अलावा सदस्य कौन-कौन बनाए गए हैं फ्रेंड्स? तो के टी शंकरन, आनंद पालीवाल, डीपी वर्मा, राका आर्य और करुणानिधि को आयोग के सदस्य के तौर पर नियुक्त किया गया है। डिटेल से डिस्कस कर लेते हैं विधि आयोग के बारे में, ठीक है। तो पहले जानेंगे कि भारत के विधि आयोग के लिए एक नए अध्यक्ष और अन्य पांच पैनल सदस्यों की नियुक्ति करके केंद्र सरकार ने आयोग को फिर से बहाल कर दिया है। देखिए, इसमें एक अध्यक्ष बनाए गए हैं और पांच सदस्य बनाए गए हैं जिनके बारे में अभी हमने डिस्कस किया था, ठीक है। आयोग के अंतिम अध्यक्ष अगस्त 2018 में सेवानिवृत्त हुए, तब से इसका पुनर्गठन नहीं किया गया था। फ्रेंड्स याद रखेंगे 2018 के बाद से फिर से विधि आयोग को बनाया गया है, तो यहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना पूरी है, ठीक है। आयोग एक निश्चित कार्यकाल के लिए स्थापित किया गया है और कानून और न्याय मंत्रालय के सलाहकार निकाय के रूप में काम करते हैं। डिस्कस कर लेते हैं विधि आयोग के बारे में। तो पहला पॉइंट आप सभी याद रखेंगे, विधि आयोग कैसा निकाय है? तो ये एक वैधानिक निकाय है और यह भारत सरकार के आदेश से गठित एक कार्यकारी निकाय है। इसका प्रमुख जो कार्य होता है वो कानूनी सुधारों हेतु कार्य करना होता है, ठीक है। इसके जो सदस्य होते हैं ना, मुख्यतः वो कानून विशेषज्ञ होते हैं फ्रेंड्स, है ना। प्रथम आयोग वर्ष, जो प्रथम आयोग बनाया गया था वो कब बनाया गया था या किस वर्ष बनाया गया था? तो 1834 में 1833 के चार्टर एक्ट के तहत लॉर्ड मेकाले की अध्यक्षता में गठित किया गया था। कब? प्रथम आयोग पूछे तो 1834 आंसर होगा। अगर आपसे पूछ ले स्वतंत्र भारत का प्रथम विधि आयोग कब बनाया गया था, तो स्वतंत्र भारत का जो प्रथम विधि आयोग है ना वो 1955 में बनाया गया था। किसकी अध्यक्षता में? तो जो भारत के पहले अटॉर्नी जनरल थे ना एम सी सीतलवाड़, इनकी अध्यक्षता में बनाया गया था। फ्रेंड्स ये विधि आयोग के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन है, याद रखेंगे आप सभी। आगे डिस्कस कर लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा नियुक्तियों के बारे में, जैसे कि 21वें विधि आयोग की कार्य अवधि कब समाप्त हो गई? तो 31 अगस्त 2018 को समाप्त हो गई थी। अब आप कमेंट्स करके बताइए कि जो 21वां विधि आयोग था ना, इसके अध्यक्ष कौन थे? कमेंट्स करेंगे आंसर। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो एन के सिंह है। वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? के सी नियोगी थे। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है वर्तमान में? तो गिरीश चंद्र मुर्मू है। अब आप लोग बताइए कि जो गिरीश चंद्र मुर्मू है ना, ये कहाँ के उपराज्यपाल रहे हैं? भारत के प्रथम नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? बी नरसिम्हा राव हैं, ठीक है, प्रथम थे जो। नीति आयोग के वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन है? डॉक्टर सुमन बेरी हैं। जबकि नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। भारत के पहले लोकपाल कौन, लोकपाल कौन थे? तो न्यायाधीश पीसी घोष थे, ठीक है। और वर्तमान में कौन है जिन्हें अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है? तो मोहंती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि provisional state of the global climate report 2022 किसने जारी की है? तो फ्रेंड्स, इस रिपोर्ट को जारी किया गया है विश्व मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा, यानी कि डब्ल्यू एम ओ ने इस रिपोर्ट को जारी किया है, जिसमें मौसम और क्लाइमेट चेंज के बारे में बताया गया है। डिस्कस कर लेते हैं विश्व मौसम विज्ञान संगठन के बारे में। तो पहला पॉइंट याद रखेंगे, ये एक अंतर सरकारी संगठन है जिसकी स्थापना 23 मार्च 1950 में की गई थी। वर्तमान में सदस्य देशों की जो संख्या है वो एक सौ बानवे है। भारत विश्व मौसम विज्ञान संगठन का सदस्य देश है, याद रखेंगे आप सभी। और इसका जो मुख्यालय है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसका सर्वोच्च निकाय है विश्व मौसम विज्ञान कांग्रेस। फ्रेंड्स, दो उन्नीस सौ तिरानवे में पहली स्टेट ऑफ क्लाइमेट रिपोर्ट जारी की गई थी, ये भी आपको याद रखना है। अब आप लोग जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि जिनेवा में और किस किस के मुख्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ 12 नवंबर 2022 को किस देश में होने वाले आसियान भारत स्मारक शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे? तो फ्रेंड, जो आसियान भारत स्मारक शिखर सम्मेलन है ना, इसका आयोजन होगा कंबोडिया में। कहाँ पर किया जाएगा? तो कंबोडिया में इसका आयोजन होने वाला है, जिसमें उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ भाग लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक पॉइंट याद रखना है कि इस वर्ष आसियान भारत संबंधों की तीसवीं वर्षगांठ है, जिसे आसियान भारत मैत्री वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है। अन्य ऑप्शंस के बारे में भी रिवीजन कर लेते हैं, जैसे कि उज्बेकिस्तान के बारे में याद रखना है कि एससीओ की जो अध्यक्षता है शंघाई सहयोग संगठन की, इस बार किसने की थी? उज्बेकिस्तान ने की थी। इंडोनेशिया से याद रखेंगे जी ट्वेंटी की अध्यक्षता इस बार किसने की है? तो इंडोनेशिया ने की है। श्रीलंका से आपको याद रखना है कि बिम्स्टेक की अध्यक्षता 2022 में किसने की है? तो श्रीलंका के द्वारा की गई है। अब डिस्कस कर लेते हैं पूर्व एशियाई शिखर सम्मेलन के बारे में। तो फ्रेंड्स, पूर्व एशियाई शिखर सम्मेलन जो कि आसियान, आसियान का फुल फॉर्म क्या है? दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संघ द्वारा स्थापित एक क्षेत्रीय मंच है, ठीक है। पूर्वी एशियाई शिखर सम्मेलन के कुल 18 सदस्य हैं, जिसमें 10 आसियान सदस्य देश शामिल, शामिल हैं। आसियान में वर्तमान में सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो याद रखेंगे 10 है। 10 कौन-कौन से देश हैं इसमें? तो ब्रुनेई है, कंबोडिया है, इंडोनेशिया है, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam इसमें शामिल है। इसके साथ Australia, China, Bharat, Japan, New Zealand, दक्षिण कोरिया, रसिया और संयुक्त राज्य अमेरिका सदस्य देश है। किसके सदस्य देश हैं? तो पूर्वी एशियाई शिखर सम्मेलन के हैं, ना कि आसियान के सदस्य देश हैं। याद रखेंगे भारत आसियान का सदस्य देश नहीं है।
फ्रेंड, जो आसियान है यह एक क्षेत्रीय समूह है जो आर्थिक और राजनीतिक सुरक्षा सहयोग को बढ़ावा देता है। आसियान की स्थापना अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ बैंकॉक यानी कि थाईलैंड में की गई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका जो मुख्यालय है वो जकार्ता पर है। जकार्ता किसकी राजधानी है? तो ये इंडोनेशिया की राजधानी है। मैप में आप सभी कंबोडिया की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है कंबोडिया। अब आप लोग कमेंट्स करके बताइए जो मेकांग नदी है क्या कंबोडिया से होकर बहती है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि global system for global association के उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो फ्रेंड, जो global system for global association है ना, इसके नए अध्यक्ष बनाए गए हैं सुनील भारती मित्तल। किसे बना, सॉरी, गोपाल विट्ठल को बनाया गया है। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। किसे बनाया गया है? तो गोपाल विट्ठल को बनाया गया है, है ना। डिस्कस कर लेते हैं इसी से संबंधित कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट। तो भारतीय एयरटेल के मुख्य कार्यकारी अधिकारी गोपाल विट्ठल को 1 जनवरी 2023 से शुरू होने वाले दो साल की अवधि के लिए global system for global association के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है। फ्रेंड्स, वह ये पद संभालने वाले दूसरे भारतीय हैं। इनसे पहले इस पद पर किसे नियुक्त किया गया था? तो इस पद पर सुनील भारती मित्तल को नियुक्त किया गया था। ठीक है, global system for global association की जो स्थापना है वो उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कॉलिंस डिक्शनरी द्वारा किस शब्द को वर्ष 2022 का शब्द घोषित किया गया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे वर्ष 2022 का जो शब्द है वो परमा क्राइसिस को घोषित किया गया है। 2021 में किसे घोषित किया गया था इस डिक्शनरी के द्वारा? तो एनएफटी को घोषित किया गया था। फ्रेंड्स, यह शब्द युद्ध, मुद्रास्फीति और राजनीतिक अस्थिरता की अवधि के दौरान जीने की भावना का वर्णन करता है। कॉलिंग्स लर्निंग के प्रमुखों के अनुसार यह शब्द बताता है कि इतने सारे लोगों के लिए 2022 वास्तव में कितना भयानक रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश की अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग और कर चोरी कर चोरी के आरोपों के सिलसिले में बिचौलिए संजय भंडारी के भारत प्रत्यर्पण के अनुरोध को मंजूरी दे दी है? तो फ्रेंड्स, ये जो अनुरोध को मंजूरी दी गई है ना, ये ब्रिटेन की सरकार द्वारा दी गई है, यानी कि ब्रिटेन की अदालत ने संजय भंडारी के भारत प्रत्यर्पण के अनुरोध को मंजूरी दे दी है। संजय भंडारी के बारे में डिस्कस करें तो फ्रेंड्स, भंडारी पर विदेशी संपत्ति को छुपाने, पुराने दस्तावेजों का उपयोग करने, भारतीय कर अधिकारियों को घोषित नहीं की गई संपत्ति से लाभ उठाने और अधिकारियों को गलत तरीके से सूचित करने का आरोप है और उसके पास कोई संपत्ति नहीं है, ये इनका कहना है।
अगला सवाल है कि फोर्ब्स द्वारा किस इंडस्ट्रीज को भारत का नंबर वन और दुनिया का बीसवां सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता का दर्जा दिया गया है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है ऑप्शन सी रिलायंस इंडस्ट्रीज को। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसी से रिलेटेड। तो आपको यहाँ पर याद रखना है टॉप फाइव कंपनी कौन सी है फोर्ब्स में, तो सैमसंग है, इसके बाद दूसरे स्थान पर माइक्रोसॉफ्ट है, तीसरे स्थान पर आईबीएम है, चौथे स्थान पर अल्फाबेट है और पांचवें स्थान पर है एप्पल। यानी कि अमेरिका की चार कंपनियां टॉप फाइव में हैं। स्पेशल डोज फॉर एग्जाम में डिस्कस करेंगे। एक साल में 100 अरब डॉलर का राजस्व अर्जित करने वाली भारत की पहली कंपनी कौन सी है? तो याद रखेंगे फ्रेंड्स रिलायंस है, ठीक है। गुजरात के जामनगर में दुनिया की सबसे बड़ी एकल तेल रिफाइनरी किसने स्थापित की है? रिलायंस ने। आंध्र प्रदेश में कृष्णा गोदावरी बेसिन में गैस क्षेत्र का संचालन कौन करता है? तो रिलायंस के द्वारा किया जाता है। बात की जाए रिलायंस की, तो रिलायंस की जो स्थापना है 1973 में धीरूभाई अंबानी ने की थी। यह भारत की सबसे बड़ी निजी क्षेत्र की कंपनी है जिसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो याद रखेंगे इसके वर्तमान में अध्यक्ष मुकेश अंबानी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक वर्ष में एक हजार टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो फ्रेंड्स पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं सूर्य कुमार यादव, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। इन्होंने यह उपलब्धि जिम्बाब्वे के खिलाफ मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड, जो कि कहाँ पर है, तो ये ऑस्ट्रेलिया में है। और याद रखेंगे दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा जो क्रिकेट स्टेडियम है वो कौन सा है? मेलबर्न, जो कि कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया में। दुनिया का जो सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कौन सा है? तो याद रखेंगे नरेंद्र मोदी स्टेडियम है, जो कि कहाँ पर है? तो गुजरात में है। तीसरा कहाँ पर बन रहा है ये आप मुझे कमेंट्स करके बताएंगे। क्लास के शुरुआत में जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया था इसका राइट आंसर है जापान, यानी कि इसरो जापान के सहयोग से मून के शैडो साइट पर खोज करेगा। याद रखेंगे आप सभी किसके सहयोग से, तो जापान के सहयोग से इसरो खोज करने वाला है। इसरो के बारे में अगर बात की जाए तो इसरो की स्थापना कब की गई थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में, याद रखेंगे आप सभी। इसरो का मुख्यालय कहाँ पर है? तो बेंगलोर कर्नाटक में है। इसरो के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ है। रिवीजन कर लेते हैं कल की क्लास का। किस देश ने सबसे पहले विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाने का सुझाव दिया था? तो फ्रेंड्स ये जापान के द्वारा दिया गया था। विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाते हैं? 5 नवंबर को। दुनिया की पहली वैदिक घड़ी कहाँ लगेगी? तो इसे मध्य प्रदेश के उज्जैन में लगाया जाएगा। अगला सवाल है कि रिवीजन का है फ्रेंड्स, विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला कहाँ शुरू हुआ है? तो ये बिहार में हुआ है।
भारत के किस राज्य में चेस इन स्कूल प्रारंभ किया जाएगा? राजस्थान राज्य में। Federation of Indian chambers of commerce and industries के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? फिक्की के नए अध्यक्ष बने हैं सुब्रकांत पांडा। छब्बीसवां मालाबार युद्ध अभ्यास 2022 किस देश में होगा फ्रेंड्स? तो ये जापान में होगा, जिसमें भारतीय नौसेना भाग लेने के लिए पहुंच चुकी है। वर्ल्ड ट्रेवल मार्केट प्रदर्शनी 2022 का मेजबान शहर कौन सा है? तो लंदन है। निम्न में से किस मंत्रालय ने घोषणा की है कि इस वर्ष भारत 15 नवंबर 2022 को स्कूलों और उच्च शिक्षा संस्थानों में जनजातीय गौरव दिवस को भव्य तरीके से मनाएगा? तो ये घोषणा शिक्षा मंत्रालय द्वारा की गई है। निम्न में से किसकी उपलब्धियों और विरासत पर दो पुस्तकों का विमोचन किया गया है दुबई में? तो ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा नरेंद्र मोदी जी के ऊपर उपलब्धियों और विरासत पर लिखी गई पुस्तकों का विमोचन कहाँ पर हुआ है? तो दुबई में हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल ने अक्टूबर महीने के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ का पुरस्कार किसे दिया है? विराट कोहली को। प्रमोद भगत और मनीषा रामदास ने वीडब्ल्यूएफ पैरा बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप 2022 में भारत के लिए कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने भारत के लिए स्वर्ण पदक जीत लिया है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन था कि किस देश ने सबसे पहले विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, जिसके बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप लोगों को इन क्वेश्चन के बारे में डिटेल से जानना है तो कल की क्लास जरूर देख लीजिएगा। डिस्कस करेंगे टॉप टेन स्टैटिक जीके क्वेश्चन। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्र। व्यास सम्मान से सम्मानित प्रथम लेखक कौन है? रामविलास शर्मा। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन है? डॉक्टर नागेंद्र सिंह। अंतरिक्ष में पहुंचने वाले प्रथम भारतीय कौन है? राकेश शर्मा। अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय हैं डॉक्टर अमर्त्य सेन। सांवर झील राजस्थान के किस नगर के सबसे निकटतम है? तो ये जयपुर के निकट है। झीलों की नगरी कौन सा शहर कहलाता है? उदयपुर को कहा जाता है। किस झील को राष्ट्रीय झील संरक्षण परियोजना के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है? ऊटी को। कोशिका का मस्तिष्क किसे माना जाता है? केंद्रक को। आसवान बांध किस नदी पर बना है? तो ये नील नदी पर बनाया गया है। कल की क्लास में आपसे जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनके आंसर देख लेते हैं। यूजीसी ने विश्वविद्यालयों और कॉलेजों से किस तिथि को भारतीय भाषा दिवस के रूप में मनाने को कहा है? 11 दिसंबर को।
प्रति व्यक्ति ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान देने वाला देश कौन सा है? तो अमेरिका है फ्रेंड्स। राइट आंसर था ऑप्शन ए। निम्न में से कौन संसद के दोनों सदनों में बोलने, अन्य कार्रवाइयों में भाग लेने का अधिकार रखता है परंतु वोट डालने का नहीं? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन डी, भारत के अटॉर्नी जनरल। कावेरी जब तमिलनाडु में प्रवेश करती है वह कौन सा जलप्रपात बनाती है? तो उसका सही आंसर था ऑप्शन सी। अब आप लोगों के लिए कुछ सवाल हैं जिनके आंसर आपको देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। इजराइल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? भारत का सबसे बड़ा विंड टरबाइन कहाँ लगाया गया है? स्टोर हाउस ऑफ मिनरल्स किस पठार को कहा जाता है? नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है कि कौन सी नदी मुख्य रूप से दक्षिण अफ्रीका में बहती है? तो फ्रेंड्स, इन सभी के आंसर आपको देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज की क्लास आप सभी को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।